आप सभी को बताएंगे इस वीडियो में कि आप लोग अपना खुद का amazon pay upi id kaise bana सकते हैं। और साथ ही जैसे कि अगर आप लोग का amazon pay upi id नहीं बना हुआ है तो आप लोग यहाँ पर किस प्रकार बना सकते हैं, अपना खुद का upi id किस प्रकार बनाएंगे। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, मेरा भी यहाँ पर amazon pay upi id नहीं बना हुआ है। तो आप सभी को अगर सीखना है, अगर आप लोग ने भी अभी तक amazon pay upi id नहीं बनाए हैं तो आप इस वीडियो को पूरा वॉच कीजिए। आप सभी को यहाँ पर मैं सिखाने वाला हूँ कि आप लोग अपना खुद का amazon upi id kaise bana सकते हैं, आप लोग अपना बैंक अकाउंट amazon के साथ कैसे लिंक कर सकते हैं, जिससे कि आप लोग सारा मतलब लेन देन आप लोग यहाँ पे पेमेंट अपने amazon से कर सके। तो यानी मैं अभी आप लोग को बैंक अकाउंट लिंक करके दिखाने वाला हूँ और upi id मैं अभी आप लोग को बनाकर दिखाने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें और इस वीडियो को लाइक करें। चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोग यहां पर गेट स्टार्ट पे टैप करके भी आप लोग यहां पर amazon का upi id बना सकते हैं, लेकिन मैं आप लोग को एक सिंपल तरीका बताता हूं। आप सभी को मेरे वीडियो के नीचे में एक लिंक मिलेगा, आपको सिंपल उस लिंक पे टैप करना है। जैसे ही आप लोग लिंक पे टैप करेंगे तो आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार का ब्राउजर ओपन होगा, या नहीं तो आप लोग डायरेक्ट amazon में रीडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे आपको ओपन का ऑप्शन मिलेगा, सिंपली आपको ओपन पे टैप करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना, कुछ लोडिंग लेने का आपको वेट करना पड़ेगा। कुछ इस प्रकार का लोडिंग लेगा और लोडिंग लेने के बाद फिर से यहाँ पे रिफ्रेश होकर कुछ इस प्रकार का ऑप्शन पे आ जाएगा। इससे क्या होता है कि आप लोग जल्दी से आप लोग अपना बैंक अकाउंट यहाँ पर लिंक कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं set up Amazon Pay UPI simply आपको यहाँ पे प्रोसीड वाले बटन पे टैप करना है और इस प्रकार का कुछ यहाँ पे वेरीफाई योर मोबाइल नंबर कुछ लेगा। आप लोग का जो भी नंबर पे amazon में जो जिस नंबर से आप लोग अकाउंट बनाए हैं और आप लोग का जो भी नंबर होगा उस पर आपको टैप करना है और यहाँ पे सिंपली आपको प्रोसीड वाले बटन पे टैप करना है। जैसे ही आप लोग का यहाँ पर मोबाइल नंबर वेरीफाई है, यहाँ पे आपको एसएमएस सेंड करने को बोला जाएगा, तो यहाँ पे आपको सेंड कर देना है और आप लोग का यहाँ पर मोबाइल नंबर वेरीफाई करके आपको ऊपर में मोबाइल नंबर दिखा देगा। यहाँ पे आप लोग को सारे बैंक दिखा देगा। आप लोग को जो भी बैंक आप लोग का है सिंपली आप लोग को उस बैंक को सेलेक्ट कर लेना है। मेरा यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है तो मैं यहाँ पे अपना स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को चूज कर लिया हूँ। उसके बाद यहाँ पे कुछ लोडिंग ले रहा है।
लोडिंग लेने के बाद यहाँ पे लोडिंग लेने का वेट करते हैं। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर एटीएम का नंबर डालना होगा, जिससे कि आप लोग का यहाँ पर बैंक अकाउंट लिंक हो सके। मेरा यहाँ पे थोड़ा इंटरनेट प्रॉब्लम के कारण यहाँ पे थोड़ा टाइम लग रहा है, तो सिंपली आप लोग को करना पड़ेगा कुछ वेट जो कि यहाँ पे लोडिंग लेने का। आप सभी के सामने में यहाँ पर कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आएगा और यहाँ पे ऑप्शन आने के बाद ऊपर में आपका मोबाइल नंबर दिखेगा। यहाँ पे आप लोग का देखिए जो कि यहाँ पे आपका यूपीआईडी नंबर दिखेगा, लेकिन अब आपको यहाँ पर आपको एटीएम कार्ड का सिक्स डिजिट का लास्ट वाला आपको नंबर डालना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको मंथ डालना होगा, उसके बाद यहाँ पे आपको ईयर्स डालना होगा। इतना आपको डालने के बाद चलिए मैं यहाँ पे जल्दी जल्दी मैं यहाँ पे डाल लेता हूँ। और जब आप लोग यहाँ पर फिल कर लेंगे तो आप लोग के सामने में कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं सेट योर यूपीआई पिन। तो सिंपली आपको इस पे टैप करना है और जब आप लोग का यहाँ पर मतलब यूपीआई पिन आप लोग का पहले से होगा, जैसे कि आपका फ़ोन पे में, तो फिर यहाँ पे वाला आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो सिंपली मैं यहाँ पे करता हूँ सेट योर यूपीआई पिन पे, तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार का लोडिंग ले रहा है। और लोडिंग लेने के बाद यहाँ पे आप लोग को कुछ ओटीपी एंटर करना पड़ेगा, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इंटर ओटीपी, आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आया होगा और आप लोग ने देखा कि मेरा यहाँ पर यू मतलब ओटीपी आ चुका है। चलिए मैं यहाँ पे सिंपली अपना ओटीपी को मैं फिल कर लेता हूँ। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे ओटीपी को फिल कर दिया है। अब आप लोग को यहाँ पर अपना सेट यूपीआई पिन डालना होगा, जो कि आप लोग जब अपने किसी भी दोस्त को अपने यहाँ पे पेमेंट करेंगे तो यहाँ पे आप लोग को यूपीआई पिन डालना होगा। चलिए मैं यहाँ पे अपना यूपीआई पिन को मैं डाल लेता हूँ और यहाँ पे आप लोग को जैसा कि आप लोग को यूपीआई पिन मैंने डाल दिया, यहाँ पे आपको एरो वाले बटन पे टैप करना है और यहाँ पे आपको फिर से आपको यूपीआई पिन डालना होगा जो कि आपने पहले डाला था। सिंपली मैं यहाँ पे करता हूँ सही के निशान पे टैप और कुछ इस प्रकार का आपका लोडिंग लेगा। और लोडिंग लेने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पर कंटिन्यू वाला ऑप्शन आ चुका है। सिंपली आपको यहाँ पर कंटिन्यू वाले बटन पे टैप करना है और आप लोग यहाँ पर जैसे ही कंटिन्यू वाले बटन पे टैप करेंगे आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का पेज आ जाएगा। और यानी अब मैं आप लोग को बता दूं कि अब आप लोग के यहाँ पर अमेजन में यूपीआईडी लिंक हो चुका है। अब आप लोग यहाँ पर अमेजन में किसी भी दोस्त को यूपीआईडी से पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जैसे ही मैं करूंगा यहाँ पर अमेजन पे के ऊपर टैब, और अमेजन पे के ऊपर टैप करने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पर अमेजन पे यूपीआईडी बनकर तैयार हो चुका है। यानी हमने अमेजन एप्लीकेशन में अपना बैंक अकाउंट को लिंक कर दिया। तो I hope कि आपको जानकारी पसंद आया होगा। आपने यहाँ पर सीख चुके होंगे कि आप यहाँ पर अपना अमेजन एप्लीकेशन में अपना खुद का बैंक अकाउंट को किस प्रकार लिंक कर सकते हैं। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें और इस वीडियो को लाइक करें। चलिए अब इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।